namaskar साथियों, स्वागत है आप सभी लोगों का आज की इस एक और नई वीडियो के साथ में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं UAN Number यानी पीएफ के नंबर के बारे में। यदि दोस्तों आप किसी भी कंपनी में जॉब कर रहे हैं और जॉब करने के दौरान आपको आपकी कंपनी से UAN number, universal account number जिसका फुल फॉर्म होता है pf number, आपकी कंपनी ने आपको नहीं दिया हुआ है या किसी भी कारणवश आपका UAN Number आपसे खो गया है, तो ऐसी सिचुएशन में दोस्तों हम कैसे पता कर सकते हैं कि आपका जो पीएफ का UAN Number होता है यानी यूनिवर्सल अकाउंट नंबर, उसको कैसे पता कर सकते हैं आप अपने मोबाइल से। इस वीडियो में हम कंप्लीट जानकारी देने वाले हैं। कई भाइयों का ऐसा कमेंट आ रहा था कि तो भाई मेरा कमेंट आ, मतलब ऐसा दे रहे थे कि मुझे UAN Number मेरा पता नहीं है, मैं कैसे पता करूं, इसके ऊपर एक वीडियो डिटेल में बनाई। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम डिटेल वीडियो आपको बताने वाले हैं कि कैसे आप पता कर पाएंगे कि आपका जो UAN number, universal account number है उसको कैसे पता किया जाए। तो दोस्तों इसके लिए दोस्तों आपने क्या करना होता है कि नीचे डिस्क्रिप्शन में एक लिंक दिया गया है, उस लिंक को आप डायरेक्ट अगर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आ जाएंगे, या फिर आप डायरेक्टली यहाँ पर यूएएन सर्च करेंगे तो भी आपको जो एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन की ऑफिशियल वेबसाइट है ये आपको दिखाई देगी। अब आपको क्या करना होगा कि इसे आपको ओपन कर लेना है। जैसे ही आप ओपन करेंगे तो आपके सामने कुछ इस प्रकार का इंटरफेस यहाँ पर दिखाई देगा, तो इसको आप कट कर लेंगे। और ये दोस्तों एम्प्लॉय प्रोविडेंट फंड ऑर्गेनाइजेशन की ऑफिशियल वेबसाइट है पीएफ की, इसको आपको देखना है। कुछ इस प्रकार का इंटरफेस आपको दिखाई देगा। तो आपको क्या करना होता है कि यहाँ पर साथियों आपको स्क्रॉल करना है, नीचे की तरफ जाना है। जब आप दोस्तों नीचे की तरफ जाएंगे तो यहाँ पर आपको इम्पोर्टेंट लिंक्स करके ऑप्शन दिखाई देगा, जिसको मैं जूम करके दिखाने की कोशिश करता हूँ। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख पा रहे होंगे कि दोस्तों यहाँ पर लिखा हुआ है track application status, pension, higher wages, activate UAN और नो योर यूएएन। तो दोस्तों आपने क्या करना है कि यदि दोस्तों आपको अपना UAN Number पता नहीं है तो आपको जो थर्ड लिंक दिखाई दे रहा है नो योर यूएएन, इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करते हैं दोस्तों यहाँ पर अभी फिलहाल तो एरर दिखाई दे रहा है, दोबारा से मैं क्लिक करता हूँ और इसको मैं कट करता हूँ। इसके बाद मैं दोबारा से जाता हूँ और ये मैंने क्लिक कर दिया। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपके सामने यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपका UAN Number पता करने के लिए सबसे पहले आपको अपना मोबाइल नंबर जो है टेन डिजिट का यहाँ पर डाल देना है। तो दोस्तों जो भी आपने कंपनी में ज्वाइनिंग करने के टाइम पे जो एचआर ऑफिस में जब आपने ज्वाइनिंग किया था, आपने फॉर्म फिलअप किया था, तो जो मोबाइल नंबर आपने दिया था वही मोबाइल नंबर आपको यहाँ पर डाल देना है। तो यहाँ पर मैं नंबर डाल देता हूँ।
number को डालने के बाद में आपको नीचे की तरफ देखना है तो यहाँ पर दोस्तों आपको एक कैप्चा कोड दिखाई देगा। इस कैप्चा कोड को आपको नीचे एक कॉलम दिखाई दे रहा है, इस पर आपको फिलअप कर देना है। तो मैं यहाँ पर ये कैप्चा कोड को फिलअप कर देता हूँ। तो यहाँ पर मैंने कैप्चा कोड को भी सक्सेसफुल यहाँ पर डाल दिया है। और इसके बाद में दोबारा से यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, नीचे की तरफ आपको दिखाई दे रहा होगा यहाँ पर एक ऑप्शन आपको जो ओटीपी आपको लिखा दिखाई दे रहा है, ये देखिए दोस्तों यहाँ पर ओटीपी, इस पर आपको क्लिक करना होता है। तो जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपने जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर अभी डाला हुआ है उस पर एक ओटीपी आ जाता है। तो मैं यहाँ पर इसको रिक्वेस्ट ओटीपी पर क्लिक करता हूँ। ये मैंने क्लिक कर दिया। जैसे ही मैंने क्लिक किया तो यहाँ पर बोल रहा है कि OTP send successfully to mobile number जो आपने डाला हुआ है वो आपको दिखाई दे जाएगा। ये देखिए दोस्तों यहाँ पर ओटीपी आ चुका है और इसको मैं यहाँ पर ओके करता हूँ। और इसके बाद आपको यहाँ पर आपको बोला जा रहा है कि आपने जो कैप्चा कोड दिया था, सॉरी आपने जो मोबाइल नंबर दिया उस पर जो ओटीपी आया है उसको आपको यहाँ पर डाल देना है। तो मैं यहाँ पर ओटीपी डाल देता हूँ। ओटीपी डालने के बाद में आपको नीचे की तरफ यहाँ पर अगेन आपको एक दोबारा से कैप्चा कोड दिखाई देता है, तो वो कैप्चा कोड आपको लेके यहाँ पर डाल देना है। तो जो भी आपने कैप्चा कोड दिखाई दे रहा है उसको आपको इस वाले कॉलम जो आपको मिल रहा है यहाँ पर आपको ये कैप्चा कोड यहाँ पर आपको डालना होता है। तो यहाँ पर सक्सेसफुली आप देख के यहाँ पर कैप्चा कोड आप डाल लीजिए। तो यहाँ पर मैंने कैप्चा कोड को भी सक्सेसफुल यहाँ पर क्लिक कर दिया है, डाल दिया है। और इसके बाद दोस्तों आपने क्या करना है कि यहाँ पर वैलिडेट ओटीपी पर क्लिक करना होता है। तो इसको मैं क्लिक करूँगा यहाँ पे, ये मैंने क्लिक कर दिया। और जैसे ही आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पर वैलिडेशन ओटीपी सक्सेसफुली हो गया है। इसको आपको ओके कर देना है। जब आप ओके करेंगे तो अब दोस्तों आपको यहाँ पर बोला जा रहा है कि आपका जो फुल नेम है वो दोस्तों आपको यहाँ पर कॉलम में डालना है, जो आपको दिखाई दे रहा होगा। इसमें यहाँ पर मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ। यहाँ पर दोस्तों आपको अपना पूरा नाम डाल देना है। इसके बाद दोस्तों आपको क्या करना होता है कि यहाँ पर आपको डीओबी बोला जा रहा है, डेट ऑफ बर्थ। तो जो भी आपकी डेट ऑफ बर्थ है आधार कार्ड पर, या फिर जो भी आपकी डिटेल आपने करेक्ट जो दी हुई है एम्प्लॉयर को जब आपने कंपनी ज्वाइन की थी उस समय पे, वो आपको दोस्तों यहाँ पर डाल देनी है। और इसके बाद आपने क्या करना है कि यहाँ पर दोस्तों आपको नीचे की तरफ दिखाई दे रहा है कि आप किसके थ्रू यहाँ पर अपना जो UAN Number है उसको आप लेना चाहते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों आपको ऑप्शन तीन मिल जाते हैं। तो वो दोस्तों आप चाहें तो यहाँ पर अपना आधार कार्ड के थ्रू कर सकते हैं, पैन कार्ड का भी ऑप्शन आपको मिल जाता है, या फिर आपको अपना मेंबर आईडी अगर आपके पास है तो उसके थ्रू भी आप यहाँ पर सर्च कर पाएंगे। तो दोस्तों अब मैं यहाँ पर क्या करता हूँ कि मुझे इजी लग रहा है कि मैं आधार कार्ड सबके पास होगा, तो आधार कार्ड सबसे आसान प्रोसेस रहता है जो कि आपके पास होता ही है। पैन कार्ड किसी के पास इनकरेक्ट रहता है या फिर मेंबर आईडी आपके पास नहीं होगी, तो ऐसी सिचुएशन में आप दोस्तों अपना आधार कार्ड सबसे सिंपल है उसको दोस्तों रखिए। अब क्या करना होता है कि आपको जो यहाँ पर आधार कार्ड का ऑप्शन है वो ऑलरेडी सिलेक्ट है। ऐसी सिचुएशन में आप क्या करना है कि आपको यहाँ पर अपना आधार कार्ड का नंबर जो है वो आपको यहाँ पर फिलअप करना है।
जब आप नंबर यहाँ पर फिलअप कर देंगे तो दोस्तों आपको क्या करना है कि नीचे आपको अगेन आपको कैप्चा यहाँ पर मिल जाता है। तो ये जो कैप्चा आपको मिल रहा है इसको आपको इस वाले कॉलम पर यहाँ पर फिलअप कर देना होता है। तो मैं जल्दी से इतना रेडी काम कर लेता हूँ। तो यहाँ पर मैंने अपनी सारी डिटेल को फिलअप कर दिया है। फिलअप करने के बाद में अब लास्ट प्रोसेस है, आपको बोला जा रहा है कि यहाँ पर आपको दोस्तों ऑप्शन मिल जाता है शो your UAN। तो दोस्तों आपको यहाँ पर जो यूएन है उस पर दोस्तों आपको क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो यदि दोस्तों आपकी डिटेल कंफर्म है, करेक्ट होगी, तो दोस्तों आपको आपका UAN Number आपके सामने शो हो जाएगा। तो मैं आपको दोस्तों आपको लाइव बताता हूँ कि दोस्तों ये देखिए दोस्तों, इस पर मैं जैसे ही क्लिक करूँगा तो आपका यूएन आपके सामने शो हो जाएगा। तो ये दोस्तों सबमिट हो रहा है और दोस्तों देख सकते हैं कि यहाँ पर ऑलरेडी मेरे को दिखा रहा है कि your UAN is are ये है दोस्तों। तो आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे। तो दोस्तों यहाँ पर मेरा जो यूएन है वो दोस्तों यहाँ पर आ गया है, आप देख पा रहे होंगे। तो इसको मैंने कुछ हाइड किया हुआ है, ब्लर किया हुआ है, क्योंकि ये मेरी प्राइवेसी है। कहते हैं कि प्राइवेसी के तौर पे इसको हाइड करना ही पड़ेगा, तो ये मैंने हाइड किया हुआ है। दोस्तों इस तरीके से आप दोस्तों अपने मोबाइल से अपना UAN Number को पता कर पाएंगे। वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिए और यदि दोस्तों आप हमें सपोर्ट करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं हम किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ में।